स्वच्छता जीवन शैली होती है, स्वच्छता अनुशासन होती है।
पूरे देश ने स्वच्छता का महत्व समझा हो या ना समझा हो, लेकिन इस माणा गांव के निवासियों ने स्वच्छता का महत्व न सिर्फ समझा बल्कि उसको जमीन पे उतारा। हम इस गांव में आए, हमें एक कागज का टुकड़ा भी नहीं दिखाई दिया। अगर आप देखेंगे पूरे रास्ते भर इतनी स्वच्छता यहाँ पर इन लोगों ने मिलकर की है। आप एक नज़र अगर आप देखेंगे आप खुद हैरान हो जाएंगे। यानी भारत का सबसे आखिरी गांव माणा आज पूरे भारतवर्ष के लिए एक एग्जाम्पल बन गया है स्वच्छता के लिहाज से। और ये स्वच्छता आप पूरी अगर नज़र डाल लेंगे, हम पूरे रास्ते पर आ रहे थे, हमारे मन में एक प्रश्न आया कि अरे यहाँ तो बड़ी स्वच्छता है, पूरा साफ सुथरा बनाया गया है। तो ये जो स्वच्छ भारत अभियान है ना, उसका जो ब्रांड एम्बेसडर है ये पूरा माणा गांव बन गया है। यहाँ के लोग बन गए हैं जिन्होंने ना सिर्फ स्वच्छता की महत्वता को समझा बल्कि उसको ज़मीन पे उतारा। ये स्टोरी हम इसलिए दिखाना चाह रहे हैं कि हमने स्वच्छता का आंदोलन शुरू तो किया, लेकिन मुझे लगता है हमने उसे अधूरे में छोड़ दिया। लेकिन माणा गांव के लोगों ने संकल्प लिया कि माणा गांव को स्वच्छ रखना है, साफ रखना है। और आप देखिए उन्होंने जगह-जगह कूड़े के ढेर बनाए हुए हैं और सब लोग कूड़ा वहीं डालते हैं। यही खासियत है इस आखिरी गांव की कि इतनी विपरीत परिस्थितियां होती हैं, लेकिन उसके बाद यहाँ के लोग स्वच्छता की महत्वता को समझ गए हैं। हम भारतवासियों को भी स्वच्छता की महत्वता को समझना चाहिए, क्योंकि अगर भारत स्वच्छ होगा तो हम, मैं कहूंगा, स्वस्थ रहेंगे। स्वच्छता के साथ स्वस्थता का एक बड़ा लिंक है साहब। और माणा के लोग इसीलिए स्वस्थ रहते हैं क्योंकि वो अपने चारों ओर स्वच्छता बनाए रखते हैं। ये स्टोरी देखने के बाद मैं सभी भारतवासियों से ये विनम्र प्रार्थना करूंगा, अनुरोध करूंगा कि आप भी स्वच्छता को अपनाइए। अपने घर में जैसे हम स्वच्छता रखते हैं उसी तरह आसपास भी स्वच्छता रखें, तभी हमारा भारत स्वच्छ होगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
अगर आप हमारी इस खबर को फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें और अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।